students today we will study what does soil contain students this is chapter 4 इसका मतलब क्या हुआ what does soil contain means soil क्या क्या soil में रहता मिटी में क्या क्या होता है number one soil contains stones gravel यहाँ पे bracket में आप लोग देख रहे हैं इसका मतलब है जो gravel stones होते हैं उन भी कई तरह के होते हैं तो उसमें gravel भी होता है sand जो बालू है और clay जो एक तरह की मिटी ही होती है and humus होते हैं जो खाद जिसको हम कह सकते जैसे सड़े गले पत्ते पौधे यह सब mix करके जो खाद वगरा डालते तो उसे कहते हैं तो soil में यह सारे चीज होते हैं गुन होते हैं जी जी ढखन उसको बहुत बढ़ियां से हिला दीजे जैसे कोई चीज हम mix करते हैं डाल कर इस तरह leave it undisturbed इसका मतलब हुआ उसको छोड़ दीजे बिना उसको disturb किये बिना टच किये after some time कुछ देर के बाद we observe different layers in the jar कुछ देर के बाद हम क्या देखते हैं कि जब ढखन खोलते हैं तो उसमें काच का जार रहेगा तो बाहर से भी दिखेगा बिना ढखन खोले साइट से काच की बोटल में कुछ रखे तो दिख जाता है अलग-अलग layers दिखेंगे अब यह layers किस-किस चीज के हैं देखिए at the bottom of the jar jar के जो bottom में है मतलब नीचे की तरफ we see a layer of small stones हम क्या देखेंगे जो छोटे-छोटे stones है उसके टुकड़े सब एक साथ सारे जमा हो गए क्यों क्योंकि उस्टोंस थोड़े से भारी भी होते हैं तो पाने के अंदर अब कोई भारी चीज डालते है भारी वस्तू तो सीधे पाने के अंदर डूब जाती उसके सतह पे चले जाती है तो layer of small stones called gravel इसको क्या कहते हैं gravel कहते है it is the heaviest layer ये क्या होता है heaviest layer थोड़ा भारी layer है मैं अभी बोली आपको above the layer of gravel we find a layer of sand मतलब gravel जो है वो stone जो है उसके उपर किस चीज का layer पाएंगे सतह sand का मतलब baloo containing larger particles वो बहुत जादा मतलब बड़ा उससे particles दिखेगा कि मतलब जगा लिया है above the sand और फिर sand के उपर we find a layer of clay that contains fine particles और sand के उपर हम क्या देखते हैं जो layer बन गया clay का ये भी एक तरह की मिटी है जिसके particles fine मतलब अच्छे particles जिसके है the water above the layer of clay is not clear अब पानी जो है उसके उपर वो clear नहीं है dead leaves, twigs and remains of dead insects float on the water उसके बाद जो है मरे हुए पते या फिर वो dead insect मरे हुए कीरे मकोरे जो खाद में मिला के डाला वो float on the water पानी के उपर क्या करता है तैर रहा है क्योंकि वो एकदम हलके होते हैं तो पानी में तैर रहे है this is dark brown और वो कैसा है एकदम dark brown जैसा है in color and is called humus उसकों क्या कहते हैं humus it makes the soil fertile इससे क्या होता है मिटी उपजाओ fertile means उपजाओ इससे क्या होता है मिटी उपजाओ होती है this shows that soil contains stone sand clay and humus जब इस प्रक्रिया को आप करेंगे आपको लगेगा पता चल जाएगा कि मिटी जो है वो contain करती stone gravel stone sand clay humus इसको contain करती है number two soil contains water अब देखे water की भी प्रक्रिया के द्वारा यहाँ पे देखे यह picture दिया हुआ है तो यह picture के द्वारा यहाँ पे समझाने की कोशिश किया गया है soil contains gravel sand clay and humus अब देखे यहाँ पे जो सता बन गया है दिख रहा है यह कांच का bottle है इसमें यह देखे उपर में humus है वो तेरते हुए सब कुछ है जो कीट पतंग है मरे हुए यह देखे पानी का layer है उसके बाद यह वाला clay है जो एक तरह की मिटी ही होती है यह है sand जो बालू होती है और सब से नीचे क्या है gravel है जो stone है क्योंकि यह थोड़ा heaviest है तो यह सब से नीचे bottom में आके जमा हुआ है तो इस तरह आपको पता चल जाएगा कि मिटी content करते हैं